नमस्कार दोस्तों सौगता आपका हमारे यूट्यूब चैनल महादेव योगी पर आज हम बात करेंगे पतेंजली के और से आने वाली लाक्षादी गूगुल आउशदी के बारे में इस आउशदी को कई सारी दूसरी कमपनिया भी बनाती है आप किसी भी कमपनी का ले सकते हैं कमपनी से कोई फरकने पड़ता आज हम जानेंगे इस आउशदी के क्या है फाइदे क्या है नुकसान इसका इस्तेमाल किसे करना चाहिए किसे नहीं करना चाहिए कब करना चाहिए और किस प्रकार से करना चाहिए इन सब के बारे में डिटेल्स में तो चले शुरू करते हैं दोस्तों दिव्य फार्मशी की तरब से आने वाली लाक्षादी गुबूल यह जो अवशदी है यह specially वात विकार और अस्ति विकारों के लिए काफी उपयोगी अवशदी है सबी प्रकार के स्केलेटल सिस्टम से रिलेटेड समस्या में और वात से उत्पन्न होने वाली बिमारी में इस आवशदीयों का यूज किया जाता है हड़ी में दर्द हो, हड़ी अक कमजोर हो रही हो हड़ी से सम्मंदी सभी प्रकार की बिमारियों में जोडों के दर्द में, सभी प्रकार के अर्थराइटिस में इस आउश्यदियों का इस्तमाल किया जाता है पीट दर्द, गुटने का दर्द, कहीं पर भी जोडों में दर्द हो उसमें ये काफी effective आउशेदी है इसके अलावा पुराना दर्द कहीं पर चोट लग जाती है या accident में कहीं चोट लग जाती है उसका दर्द बाद में जाके दर्द होने लगता ऐसे आवस्ता में भी आप इसका इस्तमाल कर सकते है तूटी हुई हडड़ी को जोडने के लिए बहुत बेश्ट आउशेदी है ये कहीं पर भी फैक्चर वगर हो गया हो तो उसकी बहुत जल्दी रिकवरी हो जाती इस आउशेदी से सुजन हो, सुजन के साथ दर्द हो वस्ता में भी इसका इस्तमाल आप कर सकते है कुछ हद तक मान स्पेशियों के दर्द में भी ये काफी एफेक्टिव हो जाती है अगर इसमें यूज की गए आउशेदी के हम बात करेंगे तो इसमें में जो आउशेदी है वो है लाक इसके आलावा हट जोड का भी इसमें इस्तिमाल किया गया है अर्जुन की छाल, अश्वगंदा, नाग बेला और इसमें यूज किया है शुद्ध गुगूल का तो ये कुछ आउशेदी को मिला के इसका इसको बनाया गया है अगर इसके हम डोस की बात करें तो आपको दो गोली दिन में दो बार खाना खाने के बाद लेना है दूद या गरम पानी के साथ वैसे दूद के साथ लेंगे तो बहुत जल्दी एफेक्ट हो जागा क्योंकि दूद में क्यालशियम की भी मातर होती और उसके साथ ये बहुत जल्दी असर करती है तो खाना खाने के आदे से एक घंटे बाद आपको गुन-गुने पानी के साथ या गरम दूद के साथ दो दो गोलिया इसकी लेनी है तो दोस्ते यह थी कुछ जानकारी लाक्षादी गुगूल जो special हड्डियों की बिमारियों में 명्तियों की कमजूर्मि और वात विकारों में इस्तमाल की गई अशदी के बारे में इसी प्रकार से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए स्वस्त रहिए मस्त रहिए धन्यवाद